Hello guys, welcome back to the channel. और आज के इस वीडियो में हम जो है हमारी computer system security की प्लेलिस्ट को कंटिन्यू करते हुए यूनिट थर्ड के सेकेंड फेज के अंदर एंटर करने जा रहे हैं, जिसके अंदर जो हम web सिक्योरिटी से रिलेटेड जो भी कॉन्सेप्ट्स हैं, टॉपिक्स हैं, उन सभी को जो हम डिस्कस करेंगे। और इस फेज़ का हमारा नाम है web सिक्योरिटी लैंडस्केप। इसका पहला टॉपिक आता है हमारा HTTP content rendering. अब HTTP टर्म से जो है हम सभी नोन है। HTTP क्या होता है? हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल। ये जो है प्रोटोकॉल होता है जो कि over the internet websites use करती है किसी भी वेबसाइट को लोकेट करने के लिए या फिर किसी भी वेबसाइट को विजिट करने के लिए। अब इसके अंदर जो है HTTP content rendering का मीनिंग क्या है कि HTTP की हेल्प से जो है हम जिस भी वेबसाइट को विजिट करना चाहते हैं उसका जो कंटेंट हम रिक्वेस्ट करते हैं, जो भी वेबसाइट हम रिक्वेस्ट करते हैं विजिट करने की, वही एग्जैक्ट वेबसाइट हमें कैसे मिलती है, वो कंटेंट हमें किस तरीके से मिलता है, उसका जो पूरा प्रोसेस है HTTP content rendering के टॉपिक के अंदर आज हम कवर करेंगे। इसके अंदर एक टर्म जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है जिसका हम बार बार यूज़ करेंगे, जिसका नाम है यूआरएल। अब यूआरएल की फुल फॉर्म जो होती है वो होती है हमारी यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। अब यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर क्या होता है? ये बेसिकली आपका एड्रेस होता है या फिर रेफरेंस होता है। जिस तरीके से ह्यूमंस के लिविंग का कोई एड्रेस होता है, कोई हाउस एड्रेस होता है, कोई हाउस नंबर होता है, इस तरीके से जो है किसी भी वेबसाइट को विजिट करने के लिए उसका भी जो एक एड्रेस होता है, रेफरेंस होता है, जिसे हम बोलते हैं URL, that is uniform resource locator. अब यूआरएल जो है एक इंटरनेट प्रोटोकॉल आइडेंटिफायर है जो कि जिस भी वेबसाइट को हमें विजिट करना है उसके एड्रेस को आइडेंटिफाई करता है। अब इसका एक एग्जांपल है, यहाँ पे एग्जांपल के अंदर कोई यूआरएल रैंडमली हमने यहाँ पे टाइप किया हुआ है H T T P colon slash slash example dot com. अब ये जो है प्रोटोकॉल आइडेंटिफायर है HTTP का, जिसके अंदर जो है एग्जाम्पल डॉट कॉम जो भी हमने यहाँ पे मेंशन किया है वो जो है रिसोर्स नेम है। इसके और भी एग्जाम्पल्स हो सकते हैं, ये सिर्फ हमने रैंडम यहाँ पे एग्जाम्पल टाइप किया है, और इसके बेहतरीन या फिर अच्छे एग्जाम्पल आप ले सकते हैं W W W dot Google dot com, W W W dot tech master edu dot com. तो इस तरीके से जो है बहुत सारी ऐसी वेबसाइट्स के डोमेन नेम और उनके स्पेसिफिक रिसोर्स नेम जो है उन सभी का जो पूरा एड्रेस होता है, including the H T T P, W W W that is world wide web, domain name, resource name, ये जो पूरा सभी इन सब का कॉम्बिनेशन है इसको हम बोलते हैं URL, that is uniform resource locator, जो कि किसी भी वेबसाइट को विजिट करने के लिए इंपॉर्टेंट होता है। अब जिस भी वेबसाइट को हमें विजिट करना है उसके लिए हमें कुछ रिक्वेस्ट जनरेट करनी पड़ती है। तो मेरे लेफ्ट साइड में जहाँ पे मैंने अभी आप रेड कलर की अंडरलाइन प्रोवाइड की है, ये जो है एक यूजर है जिसे मैं यहाँ पे क्लाइंट भी प्रोनाउंस करूंगा बार बार इस वीडियो के अंदर। तो क्लाइंट जो है एक रिक्वेस्ट जनरेट करेगा। आप टॉप में देख सकते हैं कि क्लाइंट ने जो है एक HTTP request generate की, किसको? क्लाउड सर्वर को। अब राइट साइड में जहाँ पे मैंने रेड लाइन मार्क की है, ये जो हमारा क्लाउड सर्वर है या फिर ऑनलाइन डेटाबेस है जहाँ पे हमारी वेबसाइट स्टोर होती है। क्लाइंट ने HTTP request जनरेट की, किसको? क्लाउड सर्वर को, डेटाबेस को, इंटरनेट पे जो भी प्रेजेंट है, इंटरनेट पे जो भी प्रोवाइडेड है। अब वहाँ पे जो है जो भी request हमने जनरेट की है, request हमने जनरेट की है किसी वेबसाइट को विजिट करने की, जैसे कि हमने यहाँ पे बीच में मेंशन किया हुआ है वर्ल्ड वाइड web और इंटरनेट को एक्सेस करने की जो हमने request जनरेट की है। अब वहाँ पे अगर वो वेबसाइट और जो यूआरएल हमने प्रोवाइड किया है अगर वो एग्जैक्ट है, करेक्ट है, तो नीचे की साइड अब आप देख सकते हैं HTTP response जो है वो वहाँ पे हमें मिल जाएगा और उसके बाद हम जिस भी वेबसाइट को विजिट करना चाहते हैं वो वेबसाइट हमें मिल जाएगी। तो यहाँ पे दो मेजर टर्म है, HTTP request और HTTP response। तो अब HTTP request के बारे में थोड़ा जानते हैं कि HTTP request होता क्या है। अब HTTP request का जो प्रोसेस है ये कहता है कि हमें जो है पहले request जनरेट करनी पड़ती है किसी भी वेबसाइट को एक्सेस करने के लिए या इंटरनेट पे कोई भी आइटम को सर्च करने के लिए। तो HTTP request एक क्या है, पैकेट ऑफ इंफॉर्मेशन है जो कि सेंड होता है एक computer से दूसरे computer की ओर, किस लिए? टू प्रोवाइड और टू कम्युनिकेट समथिंग। तो अगर हमें दो कंप्यूटर्स के बीच में कम्युनिकेशन एस्टेब्लिश करना है तो हमें HTTP request method का जो प्रोसेस है उसको हमें फॉलो करना होगा। जैसे नॉर्मल हम व्हाट्सएप पे चैटिंग करते हैं तो उसके अंदर क्या होता है, हमने जो भी मैसेज टाइप किया वो सामने वाले के पास पहुंच जाता है, बट हम मैसेज टाइप करने के बाद जो है एक तरीके से एक request जनरेट करते हैं कि हमारा मैसेज जो है यूजर के पास या फिर रिसीवर के पास पहुंच जाए। तो पहला जो प्रोसेस होता है वो होता है request जनरेट करने का, कम्युनिकेशन एस्टेब्लिश करने के लिए। अब इसी तरीके से web ब्राउजर के अंदर क्या होता है, जब हम किसी भी वेबसाइट को एंटर करते हैं, सपोज मैंने गूगल पे एंटर किया W W W dot Microsoft dot com, तो ये जो है मैंने एक request जनरेट की है with the help of HTTP transfer protocol, जो कि आइडेंटिफाई करता है कि मुझे इस पर्टिकुलर या फिर इस स्पेसिफिक वेबसाइट को विजिट करना है। अब ये जो भी हम request जनरेट करते हैं ये हमारी request जनरेट होती है बाइनरी डेटा की फॉर्म में, और HTTP request का प्रोसेस जो है ये हमारा मूव करता है क्लाइंट टू सर्वर की तरफ। क्लाइंट जो है हमारी request जनरेट करेगा और वो request हमारी पहुंचेगी सर्वर के पास। तो क्लाइंट टू सर्वर का जो प्रोसेस है ये होता है हमारा HTTP request का। अब इसके अंदर तीन पार्ट्स होते हैं, request लाइन, हेडर्स और optional body of the request. अभी ऑप्शनल बॉडी ऑफ request का मीनिंग है कि अगर मुझे किसी स्पेसिफिक पेज को विजिट करना है तो मैं वहाँ पे जो है यूआरएल के अंदर तो है स्पेसिफिक पेज का नाम जो है वहाँ पे मेंशन करता हूँ। फॉर एग्जांपल अभी मेरा नॉर्मल यूआरएल था W W W dot Microsoft dot com, ये था नॉर्मल यूआरएल। अब मैं डॉट कॉम के बाद स्लैश लगा के सर्विसेज लिख देता हूँ तो मेरे माइक्रोसॉफ्ट के साइट का सर्विसेज पेज खुल जाएगा, जिसे हम बोलते हैं ऑप्शनल बॉडी ऑफ request. तो ये था HTTP request का प्रोसेस। और सेकंड टर्म जो हमने अभी डिस्कस की थी इस पेज के अंदर, इस डायग्राम के अंदर, वो थी हमारी HTTP response। अब HTTP response क्या कहता है, HTTP response भी जो है पैकेट ऑफ इंफॉर्मेशन होती है, बट यहाँ पे जो ये हमारी पैकेट ऑफ इंफॉर्मेशन है ये हमारी सेंड की जाती है सर्वर से क्लाइंट की तरफ, जिसे मैं बोलूँगा कि जो भी मेरा क्लाउड है, जो भी मेरा सर्वर है, जहाँ पे मेरी वेबसाइट की request जनरेट हुई थी, अगर मेरी वो वेबसाइट करेक्टली आइडेंटिफाई होती है with the help of URL या फिर HTTP प्रोटोकॉल जो मेरा सर्वर है वो मुझे मेरी वेबसाइट का पेज या फिर मुझे मेरी वेबसाइट का लिंक जो है मुझे प्रोवाइड कर देगा। तो ये जो प्रोसेस है, ये प्रोसेस चलता है हमारा सर्वर टू द क्लाइंट की तरफ। अब यहाँ पे सर्वर जो है क्लाइंट को एक वेबसाइट जो है प्रोवाइड कर रहा है। ये किस तरीके से Response करेगा? ये उसी तरीके से Response करेगा जिस टाइप की जो हमने Request जनरेट की होगी या जिस टाइप की Request क्लाइंट ने जनरेट की होगी। अब http response जो है वही इंफॉर्मेशन को कंटेन करता है या फिर वही इंफॉर्मेशन को रिटर्न करता है जिस टाइप की Request जो है क्लाइंट जनरेट करता है। अब यहाँ पे एक एग्जांपल है कि सपोज एक यूज़र है, उसने क्या किया, इंटरनेट पे जो है वेदर की इंफॉर्मेशन Request जनरेट की। तो उसने जो है वेदर web सर्विस नाम की मान लीजिए कोई वेबसाइट है, उसकी Request जो है HTTP request service की हेल्प से जो है उसने जनरेट की और उसके बाद वो Request एक्सेप्ट हुई हमारे क्लाउड से, हमारे सर्वर से, हमारे डेटाबेस से, और उसके बाद हमें जो है वेदर डिटेल्स जो है HTTP response की हेल्प से जो है मिल गई। तो ये जो है पूरा प्रोसेस होता है HTTP request का और HTTP response का। इसके अंदर भी हमारे तीन स्पेसिफिक स्ट्रक्चर होते हैं, स्टेटस लाइन, क्या आउटपुट जनरेट हुआ या नहीं, हेडर्स की मेन टॉपिक क्या है जो भी हम Request जनरेट कर रहे हैं, जो भी हम Response प्रोवाइड कर रहे हैं, और optional body of the request की कौन सा पेज जो है स्पेसिफिकली विजिट किया गया है। HTTP request और HTTP response, इसके अंदर हमने क्या किया, Request जनरेट की और हमें आउटपुट रिसीव किया। बेसिकली हमने वेबसाइट का आउटपुट रिसीव किया। अब जब वेबसाइट हमारे पास आ जाती है तो उसके अंदर दो टाइप के मॉडल्स क्रिएट होते हैं। पहला होता है उसके अंदर हमारा DOM, that is document object model, और सेकंड होता है BOM, that is browser object model. तो डोम जो होता है डॉक्यूमेंट ऑब्जेक्ट मॉडल, इसके अंदर जब भी कोई web पेज लोड होता है तो हमारे पास जो भी स्ट्रक्चर्स या फिर जो भी कंटेंट डॉक्यूमेंट का हमें मिल रहा है, जै-, जैसे कि रिटर्न कंटेंट हमें मिल रहा है, कोई भी इमेज मिल रही है, कोई भी वीडियो मिल रही है, कोई भी लिंक मिल रहा है, तो ये सब जो है डॉक्यूमेंट ऑब्जेक्ट मॉडल जो है क्रिएट करता है या फिर कंस्ट्रक्ट करता है। और बिहाइंड द सीन जो हमारे DOM tree, that is document object model के ट्री के ऑब्जेक्ट्स होते हैं, वो हमारे HTML जो बेसिक स्ट्रक्चर code होता है उसको वो जो है रिप्रेजेंट करते हैं। यहाँ पे आप इमेज में देख सकते हैं कि हमें HTML के सभी वो टैग्स हैं जो कि बेसिक स्ट्रक्चर क्रिएट करने के लिए यूज होते हैं। HTML tag, head tag, title tag, reference tag और बॉडी टैग। तो इस तरीके से जो सारे HTML के टैग्स जो कि बेसिक स्ट्रक्चर क्रिएट करते हैं किसी भी वेबसाइट का या फिर web पेज का, वो सभी जो है डॉक्यूमेंट ऑब्जेक्ट मॉडल जो है रिसीव करता है उस पर्टिकुलर code और हमें जो है प्रोवाइड करता है in the form of document object model. और जो सेकंड मॉडल होता है वो होता है हमारा ब्राउजर ऑब्जेक्ट मॉडल। अब जब हम किसी भी वेबसाइट को विजिट कर रहे होते हैं या फिर यूज़ कर रहे होते हैं तो ब्राउजर ऑब्जेक्ट मॉडल जो है ऑटोमेटिकली क्रिएट होता है, जिसके अंदर ब्राउजर ऑब्जेक्ट्स होते हैं जो कि हम यूज़ करते हैं या फिर मैनिपुलेट करते हैं during the surfing of internet. Browser object model होता है ये हमारा web ब्राउजर अपने आप क्रिएट करता है। इसके अंदर कुछ स्पेसिफिक मैं आपको नेम्स प्रोवाइड कर देता हूँ, जिससे आपको जैसे कि डॉक्यूमेंट ऑब्जेक्ट मॉडल में आपको क्लियर हो गया होगा कि हम जो है HTML के बेसिक स्ट्रक्चर टैग्स का यूज़ करते हैं डॉक्यूमेंट ऑब्जेक्ट मॉडल को क्रिएट करने के लिए।
बट जो हमारा ब्राउज़र ऑब्जेक्ट मॉडल होता है ये किस टाइप के ऑब्जेक्ट्स को क्रिएट करता है, ये इस टाइप के ऑब्जेक्ट्स को हैंडल करता है, जैसे कि विंडो की कौन सी स्पेसिफिक विंडो ओपन है, विंडो नेविगेटर, उस विंडोज़ के अंदर क्या-क्या इन्फॉर्मेशन हम विजिट कर रहे हैं, क्या-क्या इन्फॉर्मेशन हम देख रहे हैं, विंडो स्क्रीन की कौन सी स्क्रीन पे जो है कितना यूज़र ने टाइम स्पेंड किया, विंडो हिस्ट्री। अब ये सारा जो प्रोसेस है ये किसी code पे डिपेंड नहीं करता है। अब जैसे हम किसी गूगल पे कोई भी वेबसाइट या फिर कोई भी चीज़ हम सर्च करते हैं तो एक उसकी हिस्ट्री जो है ऑटोमेटिकली जनरेट होती है और वो जनरेट करता है हमारा ब्राउज़र ऑब्जेक्ट मॉडल। तो यहाँ पे जो है किसी code की स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट नहीं है। तो इस तरीके से ब्राउज़र ऑब्जेक्ट मॉडल जो है क्रिएट होता है। ब्रीफ ओवरव्यू में इस पूरे वीडियो का मेन जो है कंक्लूजन है वो यही है कि HTTP content rendering का प्रोसेस हम यूज़ करते हैं, जिसके अंदर यूआरएल या फिर रेफरेंस या फिर एड्रेस जिसे हम बोलते हैं उसका यूज़ करते हैं किसी भी वेबसाइट को विजिट करने के लिए। वेबसाइट विजिट होने के दो प्रोसेस है, HTTP request generate होगी, HTTP response हमें मिलेगा जिसकी हेल्प से हम वेबसाइट को विजिट कर पाएंगे। और दो टाइप के मॉडल क्रिएट होंगे, डॉक्यूमेंट ऑब्जेक्ट मॉडल जो कि हमें कंटेंट प्रोवाइड कराते हैं और ब्राउजर ऑब्जेक्ट मॉडल जो कि ब्राउजर की हिस्ट्री या फिर ब्राउजर से रिलेटेड जो भी सर्विसेज है उनको वो मेंटेन करते हैं या फिर मैनिपुलेट करते हैं। Thank you.